हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने बायोलॉजी का चैप्टर मानव का रक्त परिसंचरण तंत्र। ये कंप्लीट हो गया था। आज अपने इस वीडियो के अंदर इस चैप्टर से जो लास्ट ईयर्स के अंदर बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ वेरी शॉर्ट आंसर जो आगे के एग्जाम के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है उन क्वेश्चंस की बात करेंगे। ठीक है, तो इस चैप्टर के सारे नोट्स भी आपको मेरे Telegram चैनल पर प्रोवाइड करवा दिए गए हैं। I hope आपने वहाँ से वो चेक कर लिए होंगे। तो शुरू करते हैं अपने आज का सेशन, जिसमें अपने पिछले सालों में आए हुए क्वेश्चंस और महत्वपूर्ण जो अति लघुत्तरात्मक क्वेश्चंस हैं यानी कि वेरी शॉर्ट आंसर, उनके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले अपने अगर बात करें लास्ट ईयर क्वेश्चंस की, तो राजस्थान बोर्ड में 2019 का जो एग्जाम हुआ था उसमें इस चैप्टर में से एक नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, रुधिर का थक्का निर्माण प्रारंभ करने वाली कणिकाओं का नाम पूछा था इसने कि कौन सी कणिकाएं हैं जो रुधिर का थक्का निर्माण की प्रक्रिया को प्रारंभ करती हैं। तीन प्रकार की कणिकाएं होती हैं टोटल ब्लड के अंदर, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, जिसमें से प्लेटलेट्स जो है वो रुधिर का थक्का निर्माण करने निर्माण प्रारंभ करने वाली कणिकाएं होती है। तो इसका आंसर था प्लेटलेट्स। RBSE 2020 का जो बोर्ड का एग्जाम हुआ है उसमें इस ये जो चैप्टर है उससे तीन क्वेश्चन आए। देखिए ये बहुत ही इजी क्वेश्चन आए, जिसमें से एक क्वेश्चन तो रिपीट ही हो गया, एक ही पेपर के अंदर वो दो बार पूछ लिया गया ये क्वेश्चन। और ये यूनिट जो है अपनी जूलॉजी की, ये टोटल सेवन मार्क्स की है, सात मार्क्स की है, लेकिन इसी सिर्फ एक चैप्टर से इस साल छः नंबर का पेपर आया है, जिसमें से एक क्वेश्चन तो ये पूछा गया कि हृदय एवं परिसंचरण संबंधी दो रोगों को समझाइए, यानी कोई भी दो रोगों के बारे में आपको लिखना था जो अपने लास्ट पार्ट के अंदर इस चैप्टर के डिस्कस किए थे। ये दो नंबर में पूछा गया। और एक क्वेश्चन इसमें बड़ों में पूछा गया जिसमें जिसको वन प्लस थ्री के अंदर इन्होंने डिवाइड किया, चार नंबर का क्वेश्चन आया, जिसमें एक तो मानव हृदय की आंतरिक संरचना का नामांकित चित्र बनाना था, यानी डायग्राम बनाना था, लेबल डायग्राम इंटरनल स्ट्रक्चर का ह्यूमन हार्ट की, ठीक है। और इसी के अंदर जो तीन नंबर का क्वेश्चन पूछा गया वो था हृदय व परिसंचरण तंत्र संबंधी तीन रोगों का वर्णन कीजिए। तो ये क्वेश्चन तो एक हिसाब से दो नंबर का यहाँ पूछ लिया और एक रोग और बढ़ाकर तीन नंबर का यहाँ पूछ लिया, तो ये रिपीट ही हो गया क्वेश्चन। तो इस साल इस यूनिट में से सिर्फ इसी चैप्टर में से छः नंबर का पेपर जो है वो आया है, ठीक है। तो ये पिछले सालों में आए हुए क्वेश्चन है, ठीक है। अब अपने बात करते हैं जो आगे अपने काम के क्वेश्चन है, वेरी शॉर्ट आंसर में इंपॉर्टेंट रहेंगे, जो आपको पता होने चाहिए और आपको उनकी प्रैक्टिस भी करनी है।
सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है हीमेटोक्रिट क्या है। बच्चों मैंने आपको बताया था कि ब्लड जो है, रक्त जो है, वो दो प्रकार के उसके घटक होते हैं, अवयव होते हैं, जिसमें एक था प्लाज्मा और दूसरी थी कणिकाएं। जिसमें प्लाज्मा मैंने बताया था आपको कि 55% होता है और कणिकाएं जो है 45% होती हैं। और रुधिर कणिकाओं की ये जो प्रतिशत मात्रा है हमारे ब्लड के अंदर, उसी को क्या कहा जाता है, हीमेटोक्रिट कहा जाता है। ठीक है, रुधिर कणिकाओं की प्लाज्मा के अंदर, रुधिर कणिकाओं के ब्लड के अंदर जो प्रतिशत मात्रा है वो क्या कहलाती है, प्रतिशतता जो है वो क्या कहलाती है, हीमेटोक्रिट कहलाती है। ओके, सेकंड जो क्वेश्चन है दूसरा, वो है रक्त प्लाज्मा में पाई जाने वाली सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन, यानी कौन सी प्रोटीन है जो सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है रक्त के प्लाज्मा में। तो इसका आंसर आपको मैंने बताया था 4.5% होती है जो सर्वाधिक पाई जाती है, और उस प्लाज्मा प्रोटीन का नाम था एल्ब्यूमिन। तो इसका आंसर हो जाएगा कौन सी प्रोटीन जो है वो सर्वाधिक पाई जाती है, एल्ब्यूमिन पाई जाती है 4.5%। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है रक्त प्लाज्मा में पाई जाने वाली रुधिर स्कंदन यानी ब्लड क्लॉटिंग से संबंधित दो प्रोटीन के नाम लिखो। तो ये भी प्लाज्मा में पाई जाने वाली दो प्रोटीन्स बताई थी आपको, एक थी फाइब्रिनोजन और दूसरी थी प्रोथ्रोम्बिन। पहली थी फाइब्रिनोजन और दूसरी कौन सी थी, प्रोथ्रोम्बिन। और जब अपने रुधिर का थक्का निर्माण की क्रियाविधि पढ़ी थी तो ये दोनों ही हैं जो रुधिर स्कंदन की क्रिया में संबंधित होती हैं, ये प्रोटीन्स फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो अपना है बच्चों वो है रक्त प्लाज्मा में पाई जाने वाली कौन सी प्रोटीन एंटीबॉडी फॉर्मेशन से रिलेटेड है, यानी प्रतिरक्षी निर्माण से रिलेटेड है। तो एक ही प्रोटीन बची है, तीन की तो बात हो ही गई अपने, ग्लोब्यूलिन। और ग्लोब्यूलिन तीन प्रकार की होती है आगे फिर, अल्फा, बीटा और गामा। ठीक है, और ग्लोब्यूलिन जो है तीन प्रकार की, अल्फा बीटा तो मैंने बताया था आपको परिवहन का काम करती है कॉपर और फेरस आयनों के। ठीक है, और जो गामा है, गामा ग्लोबिन, ग्लोबुलिन जो है ये एंटीबॉडी से रिलेटेड, एंटीबॉडी के निर्माण से रिलेटेड होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा गामा ग्लोबुलिन जो है वो एंटीबॉडीज फॉर्मेशन से रिलेटेड होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है RBC का निर्माण कहाँ होता है, यानी रक्ताणुओं का निर्माण कहाँ होता है। तो इसके बारे में भी बताया था कि भ्रूणावस्था में तो इसका निर्माण जो है वो लिवर और स्प्लीन जो होता है प्लीहा करता है, लेकिन उसके बाद इसका निर्माण जो है RBC की फॉर्मेशन जो है वो होती है रेड बोन मेरो, लाल अस्थि मज्जा में इनका निर्माण होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास है, मृत आरबीसी का विघटन कहाँ होता है? तो इससे संबंधित दो अंग है, एक तो यकृत, और यकृत की कोशिकाएं बताई थी मैंने अपने आपको, लिवर की कुफुर कोशिकाएं ये काम करती है, मृत आरबीसी का गठन कर, विघटन करती हैं। और सेकंड आपको अंग बताया था स्प्लीन, प्लीहा। इस प्लीहा को मृत आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहा जाता है, इस स्प्लीन को ब्लड बैंक भी कहते हैं, क्योंकि अतिरिक्त आरबीसी को ये अपने पास स्टोर भी रखता है। तो दो अंग हो गए मृत आरबीसी का विघटन करने वाले, एक तो लीवर की कुफुर कोशिकाएं हो गई और सेकंड हो गया स्प्लीन या प्लीहा। ठीक है, मानव में नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, मानव में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का अनुपात लिखो मानव के रक्त में। तो आरबीसी मैंने आपको बताया था कि लगभग जो है वो बावन लाख प्रति घन मिलीमीटर होती है नर के अंदर, मानव के अंदर। और जो डब्ल्यूबीसी है उसकी संख्या अप्रॉक्सीमेटली जो है लगभग आप मान के चलिए कि सात हज़ार से आठ हज़ार के बीच में होती है। तो इनके बीच जो अनुपात बैठता है वो बैठता है छः सौ अनुपात एक, यानी आरबीसी 600 के पीछे डब्ल्यूबीसी सिर्फ कितनी होती है, एक होती है। ठीक है, तो 600 रेशो वन आ जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बच्चों वो है कोशिका पारण क्या है, इसको डाइपेडेसिस बोलते हैं। कोशिका पारण के बारे में अपने न्यूट्रोफिल्स डब्ल्यूबीसी के अपने प्रकार पढ़े थे। डब्ल्यूबीसी दो प्रकार की होती है, जिसमें एक थी ग्रेन्युलोसाइट और दूसरी थी ए ग्रेन्युलोसाइट। जिसमें आगे अपने ग्रेन्युलोसाइट के जब टाइप पढ़े थे तो पहला टाइप था न्यूट्रोफिल्स। और न्यूट्रोफिल्स के बारे में मैंने आपको बताया था कि न्यूट्रोफिल्स जो हैं ये कोशिकाओं की भित्ति को, सेल्स की जो वॉल होती है उनकी भित्ति के आर पार जा सकती है, और इसी गुण को क्या कहा जाता है, डाइपेडेसिस या कोशिका पारण कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा न्यूट्रोफिल कोशिकाओं के भित्ति के कोशिकाओं की भित्ति के आर पार जाने का जो गुण है वो कोशिका पारण या डाइपेडेसिस कहलाता है। ठीक है, अगला जो अपने पास क्वेश्चन है वो है कौन सी डब्ल्यूबीसी में एंटी हिस्टामिनिक प्रॉपर्टीज पाई जाती है, एंटी हिस्टामिनिक गुण पाया जाता है। तो ये भी जो ग्रेन्युलोसाइट डब्ल्यूबीसी थी यानी कि कणिका में श्वेताणु थे, उसका जो दूसरा प्रकार था इओसिनोफिल। और इओसिनोफिल के बारे में मैंने आपको बताया था कि जब परजीवी संक्रमण होता है या कुछ एलर्जी वगैरह होती है तो इनकी संख्या जो है यानी कि इओसिनोफिल्स की संख्या जो है वो बढ़ जाती है और इन्हीं में एंटी हिस्टामिनिक गुण पाया जाता है। तो इसका गण हो, आंसर हो जाएगा इओसिनोफिल या इसको एसिडोफिल भी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है प्रतिरक्षा की प्रथम पंक्ति पंक्ति का निर्माण करने वाली डब्ल्यूबीसी कौन सी है? तो इसका आंसर जो है वो दो डब्ल्यूबीसी हैं जो प्रतिरक्षा की प्रथम पंक्ति के रूप में कार्य करती हैं। प्रतिरक्षा की प्रथम पंक्ति का मतलब ये है कि जब कोई एंटीजन अटैक करता है हमारे किसी टिश्यू पर, सेल पर, तो उसके विरुद्ध सबसे पहले जो खड़ी होने का काम करेगी, लड़ने का काम करेगी, वो कौन सी है? तो ये काम दो डब्ल्यूबीसी करती है। हमारी जो न्यूट्रोफिल है वो मोनोसाइट्स के साथ मिलकर, किसके साथ मिलकर? मोनोसाइट के साथ मिलकर प्रतिरक्षा की प्रथम पंक्ति का निर्माण करती है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कि जो मोनोसाइट्स होती है, इनको मैक्रोफेज भी बोलते हैं, जब ये किसी टिश्यू में चली जाती है तो ये मोनोसाइट या मैक्रोफेज जो है ये न्यूट्रोफिल्स के साथ मिलकर भक्षकाणु तंत्र का निर्माण करती है, मतलब एंटीजन को नष्ट करने का काम करती है और इसी से प्रतिरक्षा की प्रथम पंक्ति का निर्माण होता है। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इलेवेंथ नंबर, वो है मानव के रक्त में पाए जाने वाले श्वसन वर्णक का नाम। ये सभी बच्चे जानते ही होंगे। मानव के रक्त में पाया जाने वाला जो श्वसन वर्णक होता है वो होता है हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन जो है ये गैसों के परिवहन का काम करता है, यानी O2 को ये शरीर के सभी भागों तक छोड़ने का और वहाँ से CO2 को हमारे फेफड़ों की कुपिकाओं तक पहुँचाने का ये काम करता है। ठीक है, तो इसको श्वसन वर्णक कहा जाता है। और इसी के कारण ही आपको बताया था कि हमारे रुधिर का जो रंग है वो कैसा होता है, रेड होता है। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, 12 नंबर क्वेश्चन है समूहन या आश्लेषण किसे कहते हैं। ये समूहन या आश्लेषण जो है क्वेश्चन, ये ब्लड ग्रुप से रिलेटेड है। इसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आप किसी एक व्यक्ति को भिन्न रुधिर समूह का ब्लड चढ़ा देते हो, यानी जैसे ए ब्लड ग्रुप है किसी का और उसको बी दे दिया गया, तो उसकी जो आरबीसी होती है उस व्यक्ति की जिसको रक्त दिया गया, वो चिपक कर गुच्छे बना लेती है। और रक्ताणुओं के या आरबीसी के चिपक कर गुच्छे बनाने की जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाती है, समूहन, या उसको बोलते हैं आश्लेषण। ठीक है, तो समूहन या आश्लेषण क्या होता है, यदि किसी व्यक्ति के रुधिर में भिन्न रुधिर समूह का रुधिर मिला दिया जाए तो एंटीजन और एंटीबॉडी की प्रतिक्रिया होने के कारण उसके रक्ताणु परस्पर चिपक कर गुच्छे बना लेते हैं। इसको क्या कहा जाता है, समूहन या आश्लेषण कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो अपने पास है वो है सार्वत्रिक ग्राही व सार्वत्रिक दाता रुधिर समूह कौन सा है। ये सभी बच्चे जानते होंगे, आपने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा। ये सबसे जो ग्रहण कर सकता है वो होता है ए बी, और ए बी सबसे ग्रहण क्यों कर सकता है ये भी आपको बताया था, क्योंकि इसके पास कोई एंटीबॉडीज प्रेजेंट नहीं होती। और सबको जो रक्त दे सकता है वो कौन होता है, ओ, क्योंकि इसके पास कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है एबीओ तंत्र क्या है। ये दोनों एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, एक है एबीओ तंत्र और एक है आरएच तंत्र। मैंने आपको बताया था कि हमारे रक्त में जो आरबीसी होती है उसकी सतह पर प्रतिजन पाए जाते हैं, जिसमें ए व बी प्रतिजन के आधार पर रक्त समूह को चार प्रकारों में बांटा गया, ए, बी, ए बी और ओ। जिसमें ए प्रतिजन होगा उसको ए ब्लड ग्रुप, जिसमें बी होगा बी, जिसमें ए और बी दोनों होंगे उसको ए बी, जिसमें कोई प्रतिजन नहीं होगा उसको ओ ब्लड ग्रुप। और इसी को कहा जाता है A B O system, A B O तंत्र। और इसकी खोज जो की थी वो कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी, ठीक है। अब आर एच तंत्र, इसकी खोज भी कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी, साथ में एक साइंटिस्ट और था इन, इसके कार्ल लैंडस्टीनर के, उसका नाम था वीनर। और इसकी खोज जो है वो मकाका रहीसस नामक बंदर में की गई और रहीसस के पहले दो, जो दो वर्ड हैं उनसे लिया गया आर एच फैक्टर। यानी अगर आरबीसी की सतह पर ए व बी प्रतिजन के अलावा एक और प्रतिजन पाया जाता है जिसका नाम है कौन सा, आर एच एंटीजन, आर एच पाया जाता है, तो उस व्यक्ति का ब्लड ग्रुप जो है वो क्या होता है, आर एच पॉजिटिव होता है, यानी कि A positive, B positive, A B positive, O positive ऐसा होगा। और जिसमें नहीं पाया जाएगा उनका ब्लड ग्रुप कैसा होता है, नेगेटिव होता है। और इसी को कहा जाता है आर एच सिस्टम या आर एच तंत्र। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो बच्चों है वो है आइसो इम्यूनाइजेशन क्या है। ये क्वेश्चन जो है ये आर एच से रिलेटेड है। इसमें बताया था कि अगर किसी आर एच नेगेटिव, अगर मान लो किसी का ब्लड ग्रुप है और उसको बार बार आर एच पॉजिटिव वाला ब्लड दिया जाता है, तो उस व्यक्ति के शरीर में जिसको आर एच पॉजिटिव बार बार दिया गया, यानी आर एच नेगेटिव वाले के शरीर में उस आर एच पॉजिटिव के लिए एंटीबॉडीज उत्पन्न हो जाती है और इस प्रक्रिया को कहा जाता है आइसो इम्यूनाइजेशन। फिर से सुनिए, मान लो कोई एक व्यक्ति है जिसका ब्लड ग्रुप आर एच नेगेटिव है और दूसरा है जिसका ब्लड ग्रुप आर एच पॉजिटिव है। इस आर एच पॉजिटिव का ब्लड जो है इसको बार बार दिया गया, यानी ये मानो कि दो बार दिया गया, तो इस व्यक्ति के शरीर में इस एंटीजन के लिए एंटीबॉडीज़ की फॉर्मेशन हो जाती है, इसको कहा जाता है आइसो इम्यूनाइजेशन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, रुधिर स्कंदन की प्रक्रिया के लिए आवश्यक आयन कौन सा है? रुधिर स्कंदन की प्रक्रिया आपने पढ़ी थी जिसमें तीन स्टेप अपने पढ़े थे और बार बार एक ही आयन का वहां पर नाम आ रहा था, आपके याद आ गया होगा कौन से आयन थे वो, कैल्शियम आयन थे। रुधिर स्कंदन की प्रक्रिया के लिए आवश्यक कौन सा आयन है? कैल्शियम आयन होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, फोसा ओवेलिस क्या है? ये क्वेश्चन हृदय की संरचना से रिलेटेड है और इसका जवाब जो है फोसा ओवेलिस और एक और था इसी के साथ साथ फोसा ओवेलिस के साथ साथ एक टर्म और अपने डिस्कस की थी यहीं पर ही, और ये हार्ट की इंटरनल स्ट्रक्चर से रिलेटेड था जिसको कहा गया था फोरामेन ओव्यूल। तो इन दोनों का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे कि फोसा ओवेलिस क्या होता है और सेकंड जो बताया था आपको अंडाकार छिद्र पाया जाता है फोरामेन ओवेल, इन इसका मतलब क्या होता है, ये आप कमेंट बॉक्स में मुझे मैसेज करके बताओगे। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन जो है वो है कॉर्डाई टेंडिनाई का क्या काम है। कॉर्डाई टेंडिनाई होती क्या है? पहले तो मैंने आपको बताया था कि जो बीसीवी बाइकस्पिड वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व होते हैं वो एक विशेष प्रकार की संरचना द्वारा हृदय की निलयों की भित्ति में पाई जाने वाली पेपिलरी पेशियों से जुड़े रहते हैं, ये बताया था आपको। तो फिर इन कॉर्डाई टेंडिनाई जिनके द्वारा ये वॉल्व जो हैं वो जुड़े हुए हैं पेपिलरी पेशियों से, इनका काम क्या है? ये वॉल्व को एक दिशीय ही बनाए रखने का काम करते हैं कि कहीं ये वॉल्व वापस ऊपर की ओर ना पलट जाए, और ऊपर की ओर पलटने से इन क्या होगा कि ऊपर से जो रक्त नीचे आता है वो आ नहीं पाएगा, ठीक है, क्योंकि बंद हो जाएंगे ये वॉल्व। एक दिशीय होते हैं तो ये हमेशा एक ही दिशा में बने रहें, यानी कि आलिंदों से रक्त निलयों में तो आता रहे और निलयों से वापस आलिंदों में ना जाए। ये जो काम है वो करवाने का काम जो है वो कौन करते हैं? ये कॉर्डाई टेंडिनाई संरचना करती है, जो बीसीवी और टीसीवी को किससे जोड़ती है? निलयों की भित्ति में पाई जाने वाली पेपिलरी पेशियों से जोड़ने का काम करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो बच्चों है वो है हृदय चक्कर किसे कहते हैं, कार्डियक साइकिल क्या होता है। इसका आंसर मैंने आपको बताया था कि जब एक हार्ट बीट शुरू होती है, एक हृदय स्पंदन शुरू होता है, तो इस एक हार्ट बीट के शुरू होने से लेकर, यानी जब वो स्टार्ट हुई वहां से लेकर अगली हार्ट बीट के शुरू होने तक, इसके बीच में जो जो कर्मिक घटनाएं हार्ट के अंदर हुई उसको कहा जाता है हृदय चक्कर या कार्डियक साइकिल। यानी एक हार्ट बीट के शुरू होने से लेकर अगली हार्ट बीट के शुरू होने तक हृदय में होने वाली कर्मिक घटनाओं को हृदय चक्कर कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो बच्चों है वो है साउंड्स के बारे में। Lub and dub sound. Lub और डब साउंड क्या होते हैं? ये दो तरह की ध्वनियाँ बताई थी हृदय के कपाटों के बंद होने से जो आती हैं, इनको क्लासिकल साउंड भी कहा जाता है। इनका क्या नाम है? इनको क्लासिकल साउंड भी बोलते हैं, जिसमें से फर्स्ट साउंड जो है लब, ये तो आती है जब बीसीवी और टीसीवी बंद होते हैं, यानी बाइकस्पिड वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व बंद होते हैं तो लब की साउंड आती है, बीसीवी और टीसीवी के बंद होने से आती है। और सेकंड साउंड जो है डब की, ये S L V semi lunar valve जब बंद होते हैं तो कौन सी साउंड आती है? डब की साउंड आती है। और इनको डॉक्टर एक विशेष प्रकार के यंत्र जिसको कहा जाता है स्टेथोस्कोप, उसके द्वारा सुनता है। आपने देखा भी होगा डॉक्टर के पास वो दो कान में लगाकर चेस्ट पर रख के आपको ये कहता है कि ज़ोर ज़ोर से सांस लीजिए या खांसिए, तो उससे ये साउंड्स जो सुनी जाती है। वैसे स्टेथोस्कोप जो है वो हृदय हमारे शरीर बॉडी फ्लूइड जो होते हैं उसकी गतियों को भी सुनने में हेल्पफुल होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लसिका किसे कहते हैं, यानी लिम्फ किसे कहते हैं। अब लिम्फ क्या होता है, ये लास्ट पार्ट के अंदर आपको बताया कि लिम्फ एक तरह से छना हुआ रुधिर होता है, यानी रुधिर से ही छनकर लिम्फ की फॉर्मेशन होती है। ब्लड में से अगर आप डब RBC, प्लेटलेट्स और कुछ घुलनशील प्रोटीन, इनको निकाल दो तो बाकी जो बचा हुआ भाग है, यानी क्या क्या बचा आपके पास, डब्ल्यूबीसी बच गई और प्लाज्मा बचा, और प्लाज्मा में कम मात्रा में पाया जाएगा, इस प्लाज्मा में कम मात्रा में होगा घुलनशील प्रोटीन, उसको क्या कहा जाता है, लिम्फ या लसिका कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, और लसिका के बारे में बताया भी था, ये हमारे शरीर के उन ऊतकों, उन कोशिकाओं तक पोषक पदार्थों को और वहां से उत्सर्जी पदार्थों को लाने का काम करता है जहां रक्त केशिकाएं ये काम नहीं कर सकती। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हृदय की गति का निर्धारक किसे कहा जाता है, पेस मेकर ऑफ हार्ट। तो ये दाएं आलिंद में जहां पर प्रवेश करती है सुपीरियर वेना कावा, वहां पर एक पेशियों से बनी हुई गुंडीनुमा संरचना पाई जाती है जिसको कहा जाता है एस ए नोड, और यही पेशीनुमा जो संरचना है इसी में स्वयं उत्तेजना से विभव उत्पन्न होते हैं जिनके कारण हमारी हार्ट बीट जो है वो शुरू होती है। तो ये एस ए नोड जो है इसको कहा जाता है पेस मेकर ऑफ हार्ट, हृदय का गति निर्धारक। ठीक है, और लास्ट क्वेश्चन बच्चों, लसिका का कार्य लिखो, एक कार्य कोई भी। लसिका के कई काम बताए थे आपको, एक तो उन जगहों पर ये पोषक पदार्थों को और उत्सर्जी पदार्थों को वापस लाने का काम करता है जहां पर रक्त नहीं पहुंच पाता। तो एक तरह से ये रक्त यानी ब्लड और टिश्यू जो है हमारे, उनके बीच में ये एक तरह से मीडिएटर का काम करता है, और इसीलिए इसका एक नाम और बताया था मैंने लसिका का आपको, इसको मिडल मैन ऑफ बॉडी भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये एक काम लिख सकते हो। इसके अलावा मैंने और भी बताया था कि हमारी जो आंत होती है उसमें इलियम भाग जहाँ वसा का अवशोषण किया जाता है काइलोमाइक्रोन के रूप में, वो अवशोषित वसा डाली जाती है लसिका वाहिनी में, उसको लसी वसा लसिका वाहिनी बोलते हैं, लैक्टियल वेसल्स कहा जाता है। और ये लसिका वाहिनी जो है वो ही उसके बाद उस वसा अवशोषित हुई वसा को शिरा तंत्र में डालने का काम करती है। तो लसिका वसा के अवशोषण में भी क्या करता है, हेल्प करता है, उसको वापस से ब्लड के अंदर डालने का काम करता है। और भी लिख सकते हो आप, लसिका में लिम्फोसाइट्स प्रेजेंट होती हैं और लिम्फोसाइट्स आप जानते हो हमारे प्रतिरक्षा तंत्र के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण डब्ल्यूबीसी होती हैं, तो ये प्रतिरक्षा तंत्र के निर्माण से भी संबंधित है। अब इसके बाद जो क्वेश्चन बनते थे वो बनते थे हृदय रोगों से संबंधित, और हृदय रोगों से संबंधित इसी साल जो है वो पाँच नंबर का पेपर आ चुका है। तो अगले साल में जो इस साल 2021 का एग्जाम होगा उसमें इसमें से क्वेश्चन आने के चांस जो हैं वो बहुत ही बहुत ही कम है। फिर भी आपको रीड करना है, कोई भी क्वेश्चन वहाँ से जो पूछा जाए तो आप इजीली उसका आंसर दे सको। अच्छी तरीके से आप अगर वीडियो देख लोगे और जो नोट्स की pdf मेरे Telegram चैनल पर आपको मिली है वो आप नोट्स बना लोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम उसमें नहीं आएगी। ठीक है बच्चों, तो ये अपना जो चैप्टर है उसके क्वेश्चन और लास्ट ईयर में आए हुए जो क्वेश्चन है उनको भी अपने डिस्कस कर लिया है। अब अपने नेक्स्ट जो चैप्टर शुरू करेंगे वो करेंगे एक्सक्रीटरी सिस्टम ऑफ ह्यूमन, मानव का उत्सर्जन तंत्र। ठीक है, तब तक के लिए थैंक यू।